तो भैया जिस तरीके से हम लोगों को ज़्यादा टेम्परेचर्स हाई होने के ऊपर, ज़्यादा गर्मी की वजह से कूलिंग की ज़रूरत पड़ती है, फ़ैन की, कूलर की, एसी की ज़रूरत पड़ती है, उसी तरह से ज़्यादा हाई टेम्परेचर्स के ऊपर हमारे प्रोसेसर्स को भी कस्टम cpu coolers की ज़रूरत पड़ती है। क्योंकि जो स्टॉक कूलर्स आते हैं हमारे प्रोसेसर्स के साथ में, वो इतने कैपेबल नहीं होते हैं कि हाई लोड्स के ऊपर अच्छे से टेम्परेचर्स को मेंटेन कर पाएँ, या अगर आप ओवरक्लॉकिंग करके चला रहे हो अपने प्रोसेसर्स वगैरह को तो एक अच्छा डिसेंट टेम्परेचर जो है मैनेज कर पाएँ, जिससे कि थर्मल थ्रॉटलिंग ना हो हमारे प्रोसेसर्स के अंदर। तो थर्मल थ्रॉटलिंग जो लोग नहीं जानते, मैं बता दूं, थर्मल थ्रॉटलिंग का मतलब होता है कि ज़्यादा हाई टेम्परेचर की वजह से प्रोसेसर का या जीपीयू वगैरह का या और भी किसी भी कंपोनेंट का पीसी के अंदर उसकी फुल परफॉर्मेंस ना निकाल पाना, उसकी फुल परफॉर्मेंस पे ना चल पाना और परफॉर्मेंस हाई टेम्परेचर की वजह से डाउन हो जाना। तो एक कस्टम कूलर लगा करके हम थर्मल थ्रॉटलिंग का इशू दूर कर सकते हैं, अपने सीपीयू के टेम्परेचर को काफी डाउन कर सकते हैं और आराम से अपने प्रोसेसर से मैक्सिमम परफॉर्मेंस पा सकते हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैंने पांच हजार रुपए के प्राइस बजट के अंदर कुछ बेस्ट कस्टम कूलर्स बताए हैं आप लोगों को, जो कि आप अपने प्रोसेसर्स के लिए अपने अपने बजट के हिसाब से चूज कर सकते हैं। और ये सारे ही कूलर जो है amazon वेबसाइट के ऊपर अवेलेबल है, तो उन सबके ही जो लिंक्स हैं वो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इनमें एयर कूलर्स भी हैं और AIO Coolers भी हैं, दोनों ही हैं और सब बेस्ट हैं अपने अपने प्राइस बजट्स के हिसाब से। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है फहाद, आप देख रहे हैं Tech2boom. Let's get started. So guys, आ चुके हैं हम अपनी मॉनिटर स्क्रीन पे और ये हमारा पहला cpu cooler है जो कि आता है हज़ार रुपये के प्राइस बजट के अंदर। आठ सौ साठ रुपये का एक कूलर है करंटली। अब ये बता दूं मैं आपको कि प्राइस जो है अप एंड डाउन हो जाए तो भैया उसके लिए I am sorry, क्योंकि प्राइस जो है अप एंड डाउन रहते हैं तो उसका मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। लेकिन अभी जितने भी हैं वो सारे प्रेजेंट प्राइस है जिनके ऊपर मैं बता रहा हूँ। वैसे अभी जो है कोई ऑफर वगैरह नहीं चल रहा है amazon पे, ऑफर वगैरह में जो है आपको थोड़े से ये जो कूलर्स हैं और भी सस्ते देखने को मिल सकते हैं जब सेल वगैरह आती है amazon के ऊपर। सो गाइस, ये सिल्वर स्टोन की तरफ से K R zero three Krypton C P U cooler, और ये जो है एक छोटा cpu cooler है। बेसिकली ये cpu cooler कह लीजिए कि उन लोगों के लिए जिनका टेम्परेचर हाई जा रहे हैं और जिन्हें ओवरक्लॉकिंग नहीं करनी, ओवरक्लॉकिंग के लिए cpu cooler नहीं है। हाँ, एक आपको इन जनरल आपको सीपीयू के अपने टेम्परेचर कम करने हो उसके लिए बहुत अच्छा है, काफ़ी कारगर रहेगा। नाइन्टी टू एम एम का इसके अंदर हमें फ़ैन मिल जाता है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसके अंदर जो है हमें ब्लू कलर की एलईडी मिल रही है, जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं। तो ये सिंगल इसमें एलईडी मिलती है, तो at least it is good कि हमें एटलीस्ट लाइट देखने को मिल रही है फ़ैन के अंदर ब्लू कलर की, वरना मोस्ट प्रोबेबली हज़ार रुपये के अंदर तो कोई भी लाइट वगैरह देखने को नहीं मिलती है most of the CPU coolers में जो भी आते हैं। बाकी इसके अंदर जो है हमें दो कॉपर पाइप्स मिलते हैं, दो कॉपर हीट पाइप्स जो कि डायरेक्ट आपके टच होंगे आपके सीपीयू से। तो ये चार वाला तो नहीं है, दो वाला ही है, लेकिन आठ सौ साठ रुपये का है, तो जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इस बजट के अंदर। लेकिन ये ठीक ठाक आपका काम चला देगा। आप देख सकते हैं रेटिंग्स भी काफ़ी अच्छी दी हुई है इसके अंदर, मतलब साढ़े चार स्टार है ऑलमोस्ट इसकी रेटिंग। तो ये सीपीयू के जो टेम्परेचर है वैसे काफ़ी अच्छे से मेंटेन कर लेगा। एग्जाम्पल तौर पे अगर आपके हाईएस्ट टेम्परेचर जा रहे हैं 80 टू 90 परसेंट लोड्स पे, मान लीजिए 70 75 डिग्रीज या 80 डिग्रीज, तो ये आराम से 7 से 8 डिग्री या 10 डिग्री का मे बी I think so ये फ़र्क तो ला देगा, लेकिन 5-7 डिग्री का तो आराम से फ़र्क लेके आ जाएगा। तो जिन लोगों को एक इन जनरल सीपीयू के टेम्परेचर्स लो करने के लिए cpu cooler चाहिए अपने एक सिंपल पीसी के अंदर, तो उस कूलर को वो लोग कंसीडर कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट कूलर है वो भी है एक एयर कूलर, और ये हमारा Thermaltake U X two hundred air cooler. और ये वाला कूलर भी जो है एक मेरे एक पीसी के अंदर लगा हुआ है और इसका भी हमने चैनल पे रिव्यू करा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये हमने रिव्यू करा था, उसका मतलब एक साल हो गया होगा, ऐसा हो सकता है थोड़ा ऊपर हो गया हो। तो ये जो cpu cooler है बेसिकली दो हज़ार रुपये के प्राइस रेट में आता है करंटली, और ये जो है बहुत ही अच्छा cpu cooler है। मतलब मैंने इसकी ज़ाहिर सी बात है आप देख लीजिए, टेस्टिंग करी है, तो ये आपके सीपीयू के जो टेम्परेचर्स हैं उनको आराम से 10 डिग्री या उससे ऊपर भी आराम से कम कर देगा बहुत ही ईजिली। इसके अंदर हमें एक 120 एम का ए आर जी बी फ़ैन मिल जाता है, और ए आर जी बी का मतलब है मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ उसमें इसके जो आप कलर्स हैं मदरबोर्ड से अटैच करके अगर आपका A R G B header वगैरह दिया हुआ है आराम से सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। दो हज़ार रुपये में हमें एक A R G B fan इसमें मिल रहा है, और फ़ैन की स्पीड भी इसकी आराम से दो हज़ार आर पी एम जो है चली जाती है। और ये जो cpu cooler है ये चार हीट पाइप्स के साथ में आता है, आप देख सकते हैं बॉटम इसका व्यू, चार कॉपर हीट पाइप्स मिलते हैं इसके अंदर। और पूरा जो ओवरऑल इसका हीट सिंक है ना पूरा ब्लैक कलर का है, मतलब इसके जो कॉपर पाइप्स हैं आपको मैं दिखा दूँ, आप देख सकते हैं इमेज के अंदर के कॉपर पाइप्स जो हैं वो भी पूरे ब्लैक कलर के अंदर पेंटेड हैं, और जो इसके हीट सिंक के जो फिन्स हैं वो सारे भी जो हैं ब्लैक कलर के अंदर, तो पूरा जेट ब्लैक कलर के अंदर आता है। बस ये जो नीचे की जो साइड की इसकी होल्डिंग्स है जो ये आपके सॉकेट के साइड में जैसे होल्ड करके रहेंगी, ये सिर्फ सिल्वर कलर में, बाकी ओवरऑल पूरा फैन हीट सिंक और अंदर के पाइप जो हैं कॉपर पाइप्स वो सब ब्लैक कलर के अंदर पेंटेड है। तो ये ओवरऑल बहुत अच्छा डिसेंट व्यू देता है। टॉप से आप देख सकते हैं, टॉप का व्यू मोस्टली विजिबल होता है साइड में कैबिनेट से, तो इस तरह से आप देख सकते हैं ऊपर से ब्लैक पूरी फिनिशिंग के साथ में व्यू मिलता है इसमें। और इसमें ऊपर ऐसे थर्मल टेक का जो है लोगो जो है वो भी ऐसे आरजीबी के साथ में मतलब दिखता है, क्योंकि उसमें आरजीबी जो है साइड में आप देख सकते हैं फैन में इस तरह से दी हुई है, तो नीचे से ही वो उस पर हाईलाइट होती है इसका जो लोगो है ऊपर से, तो वो भी इस तरीके से आरजीबी में ब्लिंक होता हुआ दिखता है ऊपर से। तो उसका व्यू भी बहुत अच्छा है, लुक वाइज भी cpu cooler बहुत अच्छा है दो हज़ार रुपये के प्राइस रेट में। और ओवरक्लॉकिंग इस पर आप डेफिनेटली कर सकते हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं 130 थर्टी what cpu cooler है, यानी 130 वॉट तक की टीडीपी को आराम से हैंडल कर सकता है। और ओवरक्लॉकिंग भी आप इसमें अपने सीपीयू की आराम से इसके ऊपर कर सकते हैं। और इसका रिव्यू तो हमने कराई है, तो उसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप चेक कर लीजिएगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट कूलर है वो भी है हमारा एक एयर कूलर, और वो है हमारा ये deepcool का Gamex four hundred X T L E D C P U air cooler. तो ये जो है अराउंड दो सौ रुपये ज़्यादा है, उससे दो सौ तो कहूँ exactly one hundred thirty four rupees ज़्यादा है हमारे प्रीवियस वाले एयर कूलर से। और ये वाला जो एयर कूलर आपको इसके अंदर इस तरह से एक A R G B one twenty M M का फ़ैन मिल जाता है।
और जिस तरह से आप देख सकते हैं बीच में इस तरह से पूरी आपकी आर जी बी लाइट मिलती है इसके अंदर, जिसको आप अपने मदरबोर्ड से कनेक्ट करके सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। बाकी बंद होने के बाद कुछ इस तरह से लुक मिलता है, इसका व्हाइट कलर का फैन बीच में मिलता है और इसमें भी हमें चार कॉपर हीट पाइप्स मिल जाते हैं। और ओवरऑल इसके जो पूरा हीट सिंक है, ओवरऑल जो हीट सिंक है वो पूरा सिल्वर कलर में, नॉर्मल जो एल्यूमिनियम कलर है उसी में मिलता है। कॉपर हीट पाइप इसके नॉर्मल कॉपर कलर में ही रहते हैं। और बाकी इसके अंदर इसमें टॉप जो है इसमें एक इस तरह से आपको जैसा कि आप देख सकते हैं प्लास्टिक लगा दी गई है, तो इस तरह से पूरी ब्लैक कलर की ऊपर से लुक इसकी मिलती है। तो लुक वाइज जो है काफ़ी अच्छा लगता है कैबिनेट में लगने के बाद में। और इसका जो ए आर जी बी फैन वगैरह है वो भी काफ़ी डिसेंट लगता है। और परफॉर्मेंस वाइज भी ये बहुत ही अच्छा कूलर है, आप आराम से इसके ऊपर ओवरक्लॉकिंग कर सकते हैं। फैन की स्पीड जैसा कि इन्होंने बता रखा है 500 से 1500 आरपीएम तक इसमें मिल जाती है। फैन स्पीड मैं कहूँगा इसकी बहुत ज़्यादा तो नहीं है, 2000 आरपीएम तक होती है अगर तो अच्छा रहता, 1800, लेकिन चलो 1500 आरपीएम है तो फुल स्पीड पे आप चला के इसको जो है आराम से इसके ऊपर ओवरक्लॉकिंग कर सकते हैं। बाकी जैसे कि दे रखा है six colour LED static rainbow lighting, इसके जो कलर्स हैं इसकी एलईडी के फैन के अंदर उसमें मिलते हैं हमें। और मैंने ऐसे बता दिया डार्क टॉप कवर ऊपर की तरफ ये कवर मिलता है ऊपर फाइबर का, प्लास्टिक का। बाकी ये दोनों ही इंटेल और आपके एएमडी के सीपीयू इसके ऊपर जो है लग जाएगा। और इंटेल एएमडी के जितने भी cpu coolers मैं आपको बता रहा हूँ इस वीडियो के अंदर, सब इंटेल और एएमडी दोनों ही प्रोसेसर्स के ऊपर सपोर्ट करेंगे, दोनों ही मदरबोर्ड्स पे सपोर्ट करेंगे। तो अगर आप ये वाला कूलर लेना चाहते हैं deepcool का तो ये ले सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा बहुत डिसेंट कूलर है, बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस निकाल करके देता है। ठीक है, इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट कूलर है वो है हमारा एक AIO कूलर। अब इस प्राइस बजट के अंदर जो है जाहिर सी बात है एयर कूलर्स भी आते हैं, एयर कूलर्स तो मैं कहूँ आठ दस हज़ार रुपये तक के भी आते हैं, लेकिन हम फिलहाल बात कर रहे हैं पाँच हज़ार रुपये के प्राइस बजट के अंदर के कूलर्स की। तो उसमें हमें एक एयर कूलर मिल जाता है जो कि वन ट्वेंटी एम एम रेडिएटर का एयर कूलर है, सॉरी AIO कूलर है, सिंगल फैन वाला ये AIO कूलर है। तो ये AIO कूलर जो है deepcool की तरफ से आता है और इसमें जो है आप देख सकते हैं इस तरह से इसका लुक मिलता है। आरजीबी की बात करूं तो इसमें हमें सिंगल कलर एलईडी मिलती है ब्लू कलर की। इसका जो आपका सीपीयू ब्लॉक है इसमें और इसका जो फैन है उसके अंदर भी आपको सिर्फ ब्लू कलर की एलईडी, सिंगल एलईडी देखने को मिलेगी। तो इसमें हमें आरजीबी आरजीबी वगैरह नहीं मिलती, इसमें सिर्फ हमें सिंगल एलईडी मिलती है। लेकिन ये एक AIO कूलर मिल रहा है हमें सिर्फ तीन हज़ार चार सौ रुपये के प्राइस बजट में, तो ये जो है बहुत ही अच्छी बात है। तो ये कूलर जो है मैं कहूँ आप देख सकते हैं इसका जो रेडिएटर है प्योर ब्लैक कलर में मिलता है और बाकी पूरा ओवरऑल सब पाइप्स वगैरह सब ब्लैक कलर में, इसका सीपीयू हेड वगैरह भी सब पूरा प्योर ब्लैक कलर में, बस फैन की जो इसकी फिन्स हैं इस तरह से व्हाइट कलर में रहती हैं, जो कि आप जाहिर सी बात है जब ऑन करेंगे इसे तो ये पूरा इस तरह से ब्लू कलर में दिखेगा आपको। बाकी इसकी और कुछ डिटेल्स बताऊं दोस्तों तो इसके अंदर जो है हमें इस तरह से पूरा जो है प्योर कॉपर सीपीयू ब्लॉक मिलता है, जो कि काफी अच्छी कूलिंग करने में मदद करता है, जैसे कि इन्होंने बता रखा है। कॉपर बेस के अंदर मिलता है पूरा इसके अंदर। बाकी इन्होंने दे रखा है एक्सेल के बारे में इसके, तो ceramic axle bearings and axle cores guarantee and ultra long service life. तो इसमें जो है सिरेमिक एक्सेल बियरिंग्स वगैरह दे रखे हैं इसके अंदर, जो कि काफ़ी अच्छी लाइफ इसको प्रोवाइड करते हैं। बाकी इसके अंदर एंटी लीकेज सॉल्यूशन दे रखा है, तो इसमें जो लिक्विड भरा हुआ होता है वो जल्दी लीक नहीं करेगा। और पीडब्ल्यूएम फैन कंट्रोल मिल जाता है इसके अंदर, तो जाहिर सी बात है इसका जो अंदर मोटर लगा हुआ होता है सीपीयू ब्लॉक का, उसको आराम से आप कंट्रोल कर सकते हैं उसकी स्पीड को सीपीयू हेडर में लगा करके। बाकी इसके अंदर जो आपको तीन साल की वारंटी मिलती है deepcool की तरफ से, जो बहुत अच्छी बात है, तीन साल की आपको वारंटी मिल जाती है इसके अंदर। किसी भी तरह का अगर कोई परेशानी होती है आप इसको रिप्लेस रिपेयर करा सकते हैं, और मोस्ट प्रोबेबली ये रिप्लेस ही होके मिलते हैं। और इसकी परफॉर्मेंस की बात करूं तो ये जो है बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस निकाल करके देता है।
ओवरक्लॉकिंग इसके ऊपर आप आराम से कर सकते हैं। हाई लेवल की ओवरक्लॉकिंग तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि सिंगल फैन का वन ट्वेंटी एम एम का रेडिएटर वाला AIO cooler है। और नॉर्मल ओवरक्लॉकिंग के अंदर इस पर आप टेम्परेचर एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आराम से ये आठ से नौ डिग्री या दस डिग्री तक का भी फर्क डाल सकता है आपके प्रोसेसर टेम्परेचर्स के अंदर। तो ये बहुत अच्छा एयर कूलर है, deepcool की तरफ से काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस से मिलती है हमें। तीन हज़ार चार सौ रुपये के प्राइस रेट में आप इसे कंसीडर कर सकते हैं। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट कूलर आता है वो आता है इसी का ही डुअल फैन वाला टू फोर्टी एम एम वाला रेडिएटर वाला। सब चीज़ सेम है, बस ये जो है डुअल फैन वाला टू फोर्टी एम एम बड़े रेडिएटर का AIO cooler है। सेम प्रीवियस वाले का बस डबल हो जाता है इसके अंदर साइज रेडिएटर का और दो फैन लग जाते हैं। तो इसके अंदर मुझे और कुछ बताने की जरूरत नहीं है, बाकी सब चीज़ सेम मिलती है। तो ये वाला आता है लगभग पाँच हज़ार रुपये के प्राइस बजट में और इसके ऊपर तो आप बहुत अच्छे से ओवरक्लॉकिंग कर पाएंगे, फुल ओवरक्लॉकिंग आराम से मस्ती के साथ करिए आप। और ये टेम्परेचर पे काफ़ी अच्छे से फ़र्क डाल देगा आपको, दस डिग्री से बहुत ही आराम से ऊपर का बारह तेरह चौदह डिग्री तक आराम से फ़र्क डाल देगा आपकी ओवरक्लॉकिंग के अंदर, आपके प्रोसेसर टेम्परेचर्स में। परफॉर्मेंस वाइज बहुत अच्छा है ये। बस इसके अंदर भी हमें सिंगल एलईडी देखने को मिलती है, यही ब्लू कलर की, लेकिन इसमें एक और वर्जन आता है इसका जो थोड़ा सा कॉस्टली हो जाता है, वो है हमारा ये वाला, आप देख सकते हैं Gamex L two forty V two R G B, जिसके आगे we to R G B लगा हुआ है। तो ये वाला जो है अराउंड एक हज़ार रुपये ज़्यादा महंगा है, लेकिन इस पर मेरा amazon प्राइम मेंबरशिप के ऊपर टू एटी फाइव कूपन दिखा रहा है। आप ये पता नहीं प्राइम के लिए खाली या नॉन प्राइम के लिए, तो आप अगर कोई ख़रीदने जा रहे हो तो चेक कर लेना। तो इसमें ये जो है छः हज़ार रुपये का इस वक्त देखने को मिल रहा है हमें। इसमें जो है आपको कलरफुल एलईडीज़ मिल जाती हैं जिनकी आप आर जी बीज वगैरह चेंज कर सकते हैं। आपका जो सी पी यू ब्लॉक होता है इसकी भी कलर चेंज हो जाएंगे और आपके फैंस के भी सब कलर चेंज हो जाएंगे। अब जो कलर चेंज होंगे ना दोस्तों, वो मैं आपको ये दिखा दूँ, कलर जो है इसमें आर जी बी वाले चेंज नहीं होंगे। कलर्स के अंदर सिंगल सिंगल एलईडीज आप चेंज कर सकते हैं, यानी कि अराउंड शायद छः कलर्स के अंदर मिलते हैं। आप देख सकते हैं जैसे कि इमेज में एक बंदे ने दिखा रखा है। इसका जो वन ट्वेंटी एम एम वाला आता है ना, उसमें भी मल्टीपल कलर वाली एलईडी वाला ऑप्शन मिलता है, तो वो वाला लगा के दिखाया है इसमें। तो आप देख सकते हैं ये पर्पल ये हो गई, ये रेड हो गई, ये ग्रीन और इस तरह से ब्लू कलर और ये आपका येलो कलर। तो इसमें तो पूरा अपना सिंक कर रखा है, तो इसमें और ज़्यादा कलर दिख रहे हैं, लेकिन आप सिर्फ फ़ैन को देखिए पीछे वाले, तो इसमें जो कलर आपको चेंज होते हुए दिख रहे हैं और सीपीयू ब्लॉक के अंदर भी, तो इस तरीके से आपको कलर्स डिफरेंट इसके अंदर आप चेंज कर सकते हैं, कलर अलग अलग आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे भी इन्होंने थोड़ा सा कलर चेंज करके कुछ इमेजेस डाली हुई हैं, आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से सिंगल कलर के अंदर आप इसके कलर जो हैं वो चेंज कर सकते हैं, लगा सकते हैं। बाकी अगर ये आरजीबी सपोर्ट करता है नहीं करता, इसे आप चेक कर लीजिएगा, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे दे रखा है और सिंक सपोर्टेड, बाकी जितने भी मदरबोर्ड के जो सिंक्स होते हैं वो सब सपोर्टेड हैं। और वैसे आरजीबी करके तो उन्होंने इसका नाम दे ही दिया है, तो होपफुली आरजीबी सपोर्ट करता हो तो बहुत अच्छी बात है। इसका तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि ये प्रॉपर आरजीबी सपोर्ट करता है नहीं करता, वरना आपको डिफरेंट कलर्स तो मिल ही जाते हैं इसकी लाइट्स के। तो ये तो हो गया आरजीबी वाला, लेकिन मैं बता रहा था आपको ये तो ऑप्शन है, आप एक हज़ार रुपये डाल के ज़्यादा आप चाहे तो ले सकते हैं। लेकिन हमारा जो नेक्स्ट कूलर है, फिफ्थ कूलर है, वो है हमारा ये वाला गैमडियास का Chion M two two forty lite C P U cooler. ये है ये कूलर जो है ये साढ़े पाँच हज़ार रुपये के प्राइस रेट में आता है, मतलब पाँच हज़ार से थोड़ा ज़्यादा है, पाँच सौ रुपये। लेकिन ये ये कूलर बहुत अच्छा ये कूलर है इसमें हमें बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है, फुल आरजीबी मिल जाती है इसके फैंस में और इसके सीपीयू ब्लॉक के अंदर भी, जैसे कि आप देख सकते हैं इमेज में। बाकी इसके मैं आपको और फीचर्स बता दूं, इसके अंदर हमें जो है 1800 आरपीएम की फ़ैन स्पीड मिल जाती है, 2.7 एमएम का H two O air pressure मिलता है और फैन वाइज इसकी आप देख सकते हैं 29 डीबी है, 69 सी एफ एम का इसका जो फैंस है उनका एयर फ्लो मिलता है हमें। और जो इंटेल का जो ट्वेल्थ जनरेशन का लेटेस्ट सॉकेट है एल जी ए सेवनटीन हंड्रेड, तो उसके ऊपर भी आराम से लगा सकते हैं इसे। और सारे ही जितने भी AIO Coolers हैं और आप आपके एयर कूलर सभी को आप लगा सकते हैं, सारे ही जितने भी प्रोसेसर्स हैं AMD और इंटेल के। तो इसके अंदर आपको जो इसका सीपीयू ब्लॉक है उसमें मिरर टाइप की फिनिशिंग मिलती है, आप देखते हैं मिरर स्टाइल पंप इन्होंने जैसे कि दे रखा है और लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। मैं इसकी कुछ प्रैक्टिकल इमेज दिखा देता हूँ जिसने किसी ने लगा के दिखाया उसे आप देख सकते हैं, ये वीडियो बंदे ने डाली है इसके अंदर, तो आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पे लगा के दिखाया है और आप पूरी जलती हुई लाइट दिख रही है इसमें, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आफ्टर इंस्टॉलिंग ये किस तरह से लगता है। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी डिसेंट लग रहा है कैबिनेट में इंस्टॉल होने के बाद में। इसका खास तौर पे आपका जो सीपीयू ब्लॉक है आप देख सकते हैं वो काफ़ी प्यारा लग रहा है, लुक वाइज आरजीबीज वगैरह इसकी काफ़ी डिसेंट लग रही है देखने में। बाकी परफॉर्मेंस वाइज भी ये गैमडियास का जो AIO cooler है ये काफ़ी अच्छा AIO cooler है। इसके ऊपर आप आराम से ओवरक्लॉकिंग कर सकते हैं और ये आराम से 10 डिग्री से ज़्यादा के टेम्परेचर्स आपके कम करके रखेगा ओवरक्लॉकिंग के ऊपर, हाई सीपीयू लोड्स के ऊपर। दोस्तों वीडियो में मैंने जहाँ पे भी बात करी है सीपीयू टेम्परेचर्स की, तो वहाँ पे मैंने सीपीयू टेम्परेचर्स की जहाँ पे ओवरक्लॉकिंग की बात नहीं है वहाँ तो बता ही दिया है, लेकिन जहाँ पे बात करी है cpu coolers की ओवरक्लॉकिंग की, तो वहाँ पे जो है हाई सीपीयू लोड्स के ऊपर मैंने टेम्परेचर्स के बारे में बताया आपको, यानी कि एटलीस्ट 80 टू 90% सीपीयू लोड्स के ऊपर मैंने टेम्परेचर्स को बताया है।
सो गाइस ये तो कुछ बेस्ट कस्टम एयर कूलर पाँच हज़ार रुपए के प्राइस बजट में प्रेजेंटली अप्रैल 2022 के अंदर। अब अगर और भी कोई कूलर मुझे दिखेगा, कोई लॉन्च होता है और कोई और मुझे नया कूलर दिखता है अवेलेबल है पाँच हज़ार रुपये के प्राइस बजट के अंदर बेस्ट, तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स है उन्हीं में मैं ऐड कर दूंगा। सो गाइस इसके अलावा अगर आपको कोई सवाल हो सीपीयू कूलिंग से रिलेटेड या इन कूलर्स में से कोई भी कूलर चूज करने से रिलेटेड, तो आप मुझसे डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो गाइस cpu coolers की तरह ये वीडियो भी आपको कूल लगी हो तो लाइक करिए यार वीडियो को जल्दी से, और चैनल के ऊपर अगर आप फर्स्ट टाइम आए हो इंटरेस्ट रखते हो पीसी रिलेटेड कंटेंट में, तो भाई पता है ना क्या करना है, हाँ वो सब्सक्राइब का बटन दबा के बेल आइकन पे ऑल का बटन भी दबा देना है। और गाइस रमज़ान का टाइम चल रहा है, रमज़ान स्टार्ट हो चुके हैं, तो happy Ramzan to all of you, और नवरात्रि भी स्टार्ट होंगे साथ में, तो happy Navratri to all of you. तो इस वीडियो में इतना ही था बस बताने के लिए, और फिर मिलूंगा जल्दी एक और दूसरी नई वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, good bye, take care, keep smiling and keep booming with me.